Hello dear students, welcome back to our channel once again. बच्चों आज हम करने वाले हैं एक आखिरी टॉपिक क्वेश्चन नंबर फोर सी का, जो कि है हमारा Section Three Writing Skills से रिलेटेड। ये टॉपिक जो है हमारा वो है आपके सामने, that is expansion of ideas. Expansion of ideas exactly होता क्या है, आज हम इसको डिटेल में पढ़ने वाले हैं। बच्चों इसके पहले जितने भी हमारे क्वेश्चंस हैं वो सारे हमने कंप्लीट कर ली है। लिंक जो है हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, एक बार आप जाकर ज़रूर चेक कर लीजिए। आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरीके से जो रिमेनिंग वीडियोज़ हैं हमारे Section Three की आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक Expansion of Ideas, जो कि 4 Marks के लिए हमको पूछा जाता है। Expansion of Ideas का मतलब एग्जैक्टली होता क्या है? To understand and to describe the meaning and idea given in the particular text. अब एक आपको टेक्स्ट दिया है या फिर आपको किसी तरीके का प्रोवर्ब दिया गया है जिसको हम कहावत बोलते हैं। अब आपको इसके पीछे का सेंट्रल आइडिया क्या है उसको डिटेल में एक्सप्लेन करना होता है। तो ये होता है हमारा Expansion of Ideas. कई जगहों पर कोई एक ईडियम आपको पूछ लिया गया होगा, कोई एक प्रोवर्ब पूछ लिया गया होगा, कोई कहावत हो सकती है, कोई मुहावरा हो सकता है, कोई टाइटल लिखा हुआ होगा, कोई पोएटिक लाइन होगी, या फिर कोई एक बहुत ही अच्छा सा थॉट दिया होगा। अब आपको बोला जाएगा कि इसको एक्सपांड करो। एक्सपांड करो मतलब इसको डिटेल में समझाओ कि इसके पीछे का सेंट्रल आइडिया क्या बताना चाहता है। तो बस उसी को हम कहते हैं Expansion of Ideas. The words used in this text are rather symbolic. Symbolic यानी कि इनका कुछ एक मतलब होता है, किसी रेफरेंस में यूज किया गया है, ठीक है, तो वो आपको एक्सप्लेन करना है। जैसे कि for example there is a famous proverb जिसको हम हमने कई बार सुना होगा, a stitch in times saves nine. तो ये एक प्रोवर्ब है, ठीक है। तो अब इसका मीनिंग आपको डिटेल में एक्सप्लेन करना होता है कि इसका सेंट्रल आइडिया क्या है, और ऐसे ही कोई रिलेटेड प्रोवर्ब भी आप बता सकते हैं जो इसके जैसे सेम मीनिंग रखता होगा। That is in simple words we know we can call it as expansion of ideas. अब यहाँ पर जो वर्ड्स यूज हुए रहते हैं वो सिस्टमेटिकली हमको क्या करना है, डीकोड करना है, जिसकी बहुत ही आर्टिस्टिक वैल्यू होगी, यानी कि बहुत अच्छे तरीके से आपको क्या करना है, उसको एक्सप्लेन करना है। Most of the time this kind of text is used to sum up the idea. ये टेक्स्ट को इसीलिए भी लिखा जाता है ताकि उसके पीछे जो बात छुपी होती है, जो आपको कहना चाह रहे होते हैं, तो वो आपको सही से समझ में आ जाए। इसीलिए ये जो आइडिया को बताने के लिए लिखा जाता है प्रोवर्ब, ईडियम या फिर एक गुड थॉट या पोएटिक लाइन, वो इसीलिए लिखी जाती है ताकि उसके पीछे की सेंट्रल स्टोरी जो है वो आपको समझ में आ सके। अब ये जो स्टेटमेंट दिया रहता है इसको आपको एक्सपांड करना होता है, दो पैराग्राफ में लिखना होता है। हर एक पैराग्राफ में आपको 40 से 50 वर्ड्स जो है वो कवर करने होते हैं Expansion of Ideas, जब भी आप किसी ईडियम या टाइटल को एक्सपांड करते हो। First paragraph must contain explanatory material. पहले पैराग्राफ में आपको डिटेल में एक्सप्लेन करना होता है, सेंट्रल आइडिया उसका क्या है वो आप बताएंगे। सेकेंड पैराग्राफ में contain further details of what is stated in the first paragraph और may even contain anecdotes, example, illustrations, related quotations.
फर्स्ट पैराग्राफ में आपने उस सेंट्रल आइडिया देकर डिटेल में समझा दिया। अब सेकंड पैराग्राफ इस फर्स्ट पैराग्राफ से ही रिलेटेड होता है, जहां पर आपने जो फर्स्ट में समझाया उससे रिलेटेड आप एग्जाम्पल्स बता रहे हो, इलस्ट्रेशंस दे रहे हो लोगों को, ताकि उस टाइटल के पीछे की जो कहानी है वो लोगों को क्लियर हो सके। तो इसको हम बोलते हैं बच्चों Expansion of Ideas. अच्छा, what is expansion of idea? Basically to understand the meaning of a text. एक टेक्स्ट दिया है उसके पीछे का मतलब समझना है। Understand the symbol in the text, क्यों उसने लिखा है ये वर्ड, उसके पीछे का मीनिंग आप जानना चाहते हो। Explain the text with similar ideas, तो ऐसे प्रोवर्ब से सिमिलर अगर कोई प्रोवर्ब आपको मिलता है तो उनके मीनिंग्स जो है कहीं ना कहीं सिमिलर हो जाते हैं, तो वो भी आपको एक्सप्लेन करना है। समराइज द टेक्स्ट, ओवरऑल उसकी आप एक समरी दे रहे हो, किसकी, वो जो टेक्स्ट आपको लिखकर मिला है। अब वो टेक्स्ट आपका इडियम भी हो सकता है, वो आपका प्रोवर्ब भी हो सकता है, टाइटल, पोएटिक लाइन या कोई अच्छा थॉट हो सकता है। Understand the idea and text and to substitute the symbols into the sentences, यानी कि जो उसके पीछे बोलना चाह रहा है उसको आपको डिटेल सेंटेंसेस में लिखकर एक्सप्लेन करना होता है, उसी को हम कहते हैं Expansion of Idea. नाउ अब टेम्पलेट यानी कि किस तरीके से Expansion of Ideas बनता है, तो उसका एक फॉर्मेट है जो हम देखेंगे। सबसे पहले हमने टाइटल लिख दिया, जो भी हमको दिया है क्वेश्चन एग्जाम में आप उसको ऊपर लिख दोगे। फिर सेकेंड आप शुरुआत करोगे इंट्रोडक्शन से, जहां पर आप ब्रीफ एक्सप्लेनेशन देते हो जो टॉपिक लिखा है उसके बारे में। सेकेंड पैराग्राफ में आपने सेंट्रल आइडिया दे दिया, डिटेल में आपने समझा दिया, कोई रेलेवेंट एक्सपीरियंसेस है तो आपने वहां पर शेयर कर दिए। There should be clarity of ideas to manage the flow and structure of written communication. अच्छा, जो आपको मार्क्स मिलने वाले हैं उसके अंदर ये चीज़ हमेशा याद रखना है बच्चों आपको कि जो भी आप लिख रहे हो वहां पर सबसे पहली चीज़ क्लैरिटी ऑफ आइडिया होना चाहिए, यानी कि जो भी आपको एक्सपांड करने बोला है आपको खुद उसका मतलब पता होना चाहिए। दूसरा, आपको जो उसका फ्लो है वो मैनेज करना आना चाहिए। फ्लो यानी कि स्टेप बाय स्टेप आप एक एक चीज़ सही से समझा रहे हो। और तीसरा है स्ट्रक्चर ऑफ रिटन कम्युनिकेशन, जिस तरीके से आप लिख रहे हो, जो फॉर्मेट आप तैयार कर रहे हो लिखने का, आपको बहुत अच्छे से आपको इस तरीके से लिखना है जैसे कि आप एक कॉन्वर्जेशन का इस्तेमाल करते हुए लिख रहे हो। अब इसके अंदर दूसरी चीज़ जो है वो है use of discourse markers, M A R K E R, ठीक है, यहाँ पर एक स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, it is M A R K E R. Markers जो है यहाँ पर उसका मतलब सिंपल होता है बच्चों कि हम जब कॉन्वर्जेशन करते हैं तो कुछ वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं। For example I mean, I mean to say, like this, तो ये सारे क्या होते हैं, डिस्कोर्स मार्कर्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर दिया है एनीवेज, जैसे हम बोलते हैं ना एनीवेज नो प्रॉब्लम, या फिर हमने बोल दिया नेवरदलेस, देयरफॉर, तो ये हम क्या कर रहे हैं कॉन्वर्सेशन में ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो सेम उसको हमको हमारे Expansion of Ideas में भी इस्तेमाल करना है। आपने लिख दिया, आपने ऑलरेडी एक बात समझा दी, ऑन द अदर हैंड आपने बोल दिया you know, I mean. तो ये सारे क्या होते हैं, इसको डिस्कोर्स मार्कर्स बुलाया जाता है, जो यूजुअली कॉन्वर्सेशन में इस्तेमाल किए जाते हैं, वही आपको यहाँ भी यूज़ करना है। अच्छा, अब मैंने आपको बताया कि Expansion of Ideas जो है वो दो पैराग्राफ में होना चाहिए। तो फर्स्ट पैराग्राफ जो है वो आपने लिख दिया। अब ये जो यहाँ पर कंक्लूडिंग पैराग्राफ लिखा है ना, ये कई बार हमारे सेकंड पैराग्राफ का भी हिस्सा हो सकता है, तो किसी तरीके की प्रॉब्लम नहीं है अगर आपने इसको सेकेंड पैराग्राफ में ऐड कर दिया। Use another proverb with the same meaning as the one you are writing, यानी कि यहाँ पर हमको बोला जा रहा है, जैसे मैंने आपको बताया कि सिमिलर प्रोवर्ब अगर उससे मिलता जुलता कोई प्रोवर्ब है जिसका मीनिंग सेम निकलता है, तो ऐसे प्रोवर्ब को भी आप क्या कर सकते हो, अपने कंक्लूडिंग पैराग्राफ में लिख सकते हो। जैसे कि यहाँ पर दिया है birds of a feather flock together. अब इससे मिलता जुलता जो है वो ये प्रोवर्ब है, a man is known by a company he keeps, यानी कि यहाँ पर बात चल रही है आपके संगत की बात चल रही है, आप जैसे लोगों के साथ घूमते फिरते हो आप भी वैसे ही होते हो। तो ये जो birds of a feather flock together और उसी के साथ साथ a man is known by a company he keeps, ये बहुत ही सिमिलर मीनिंग वाले प्रोवर्ब्स है। तो इस तरीके से आपको इसके लिए आपको ज़रूरी है कि आप प्रोवर्ब्स को अच्छे से याद करके रखें। जो इंपॉर्टेंट प्रोवर्ब्स होते हैं जो कई बार सुने होते हैं, अगर रिलेटेड प्रोवर्ब्स आपको मिल जाए तो आप उसको खाली एक बार उसकी प्रैक्टिस कर लीजिए, ताकि आपको समझ में आए कि हम किस तरीके के प्रोवर्ब्स को क्या कर सकते हैं, सिमिलर मीनिंग्स में ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको Expansion of Ideas को लिखना होता है। अब कुछ डूज एंड डोंट्स है जो हम देखेंगे हमारे Expansion of Ideas में। सबसे पहले आपको स्टार्ट करना है बिगिन इम्प्रेसिवली। जो भी आप लिखने वाले हो बड़े ही इंटरेस्टिंग और इम्प्रेसिंग तरीके से आपको उसको लिखना है। कोई बहुत ही प्रोवर्ब जो दिया है, टाइटल जो दिया है, अगर आपको कोई सिमिलर प्रोवर्ब पहले मिलता है तो आप उससे रिलेटेड कोई कोट जो है वो लिख सकते हैं। Have unity and clarity of thoughts, पहले आपको खुद पता होना चाहिए कि उसका मीनिंग क्या होता है और फिर आप स्टेप बाय स्टेप उसको लिखोगे। यूज डिस्कोर्स मार्कर्स, जैसे मैंने आपको अभी अभी बताया डिस्कोर्स मार्कर्स जो कॉन्वर्जेशंस में यूज होते हैं उसका आपको इस्तेमाल करना है। Use proverbs with similar meanings, जैसे हमने अभी अभी देखा है bird with similar feather flock together, उसके साथ साथ a man is known by the company he keeps, तो ये सिमिलर मीनिंग्स वाले प्रोवर्ब्स है, तो आपको ऐसे ही कोई प्रोवर्ब को लिखना है। तो ये होते हैं हमारे डू जो हमको करना है। अब हम आएंगे अपने डोंट के ऊपर जो हमको बिल्कुल नहीं करना है। Do not go off the track, यानी कि आप यहाँ पर कुछ और मीनिंग निकाल कर या अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस को उसके अंदर जोड़कर ना लिखें। फिर do not forget to give the symbolic meaning of the statement, जो सिंबॉलिक मीनिंग एक्चुअली उसका है तो आप उस मीनिंग से हटकर कुछ और मत लिखो, जो मीनिंग है उसका वही लिखना है। Do not forget to include the topic sentence, यानी कि जो सेंटेंस आपको दिया गया है उस टॉपिक का उसको इंक्लूड करना मत भूलना, क्योंकि वही तो मेन है जिसके ऊपर आपको सब कुछ लिखना है। लास्ट आता है do not omit a proper conclusion, यानी कि कंक्लूजन तो आपको लिखना ही है, आप उसको एलिमिनेट नहीं कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है जब आप Expansion of Ideas के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हो।
ओके, अब हम बच्चों देखेंगे इसकी मार्किंग स्कीम जो है वो किस तरीके से होती है। जैसे हम सभी जानते हैं 4 मार्क के लिए क्वेश्चन हमको आता है, तो आपने आइडिया को किस तरीके से एक्सपैंड किया है, जो इंट्रोडक्शन आपने शुरुआत की है, एक्सपैंड जो किया है, उसके लिए आपको मिलता है 2 मार्क्स। ठीक है, प्रॉपर इंट्रोडक्शन के साथ आपने शुरुआत की है, उसके लिए मिलेगा 1 मार्क। कंक्लूड अगर आपने सही तरीके से किया है 1 मार्क्स, तो कुल मिलाकर हमको मिल जाते हैं यहाँ पर कितना हमको मिल जाता है 4 Marks. एक्सपांशन, आइडिया को पहले एक्सपांड करो, एक अच्छा सा इंट्रोडक्शन दे दो और फिर उसको सही तरीके से कंक्लूड कर दो, तो आसानी से आप अपने 4 Marks जो है वो यहाँ पर कमा सकते हो। ओके, अब यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल है बच्चों जो मैंने आपके लिए तैयार किए हैं। हम एक दो एग्जाम्पल्स देखेंगे और उसी तरीके से उसके बाद जो है आपको ये पीडीएफ आपके Telegram चैनल पर मिल जाएगा। Action speaks louder than words. Okay, अब ये जो प्रोवर्ब है, जैसे आपने इसकी शुरुआत देखो कैसे की है, this is an age old proverb, यानी कि ये बहुत ही पुरानी कहावत है जो बोलती है action speaks louder than words with a deep hidden meaning inside. अब इसी के साथ आप बता रहे हो कि इसके अंदर एक बात है, एक मीनिंग है जो उसका मतलब है वो अंदर छुपा हुआ है। To say something and to do something are two different things. देखो आपने यहाँ पर क्या कर दिया, आइडिया को एक्सपांड कर दिया। क्या बताया कि आपने उसका एक्चुअल मतलब लिखा कि आप बोल कुछ रहे हो और आप कर कुछ रहे हो, तो ये दोनों ही अलग बात होती है। It is a well known fact that people often do not do what they say. और ये बहुत ही जाना माना फैक्ट है कि लोग जो बोलते हैं अक्सर वो चीज़ें करते नहीं हैं। It is why people value hard work more than more mere promises. और इसीलिए लोग जो वादे करते हैं, वादों के ऊपर भरोसा नहीं करना चाहिए, वो एक्चुअल में क्या हार्ड वर्क करते हैं, क्या काम करते हैं, उसके ऊपर भरोसा करना चाहिए। यानी कि सिर्फ बातों पर भरोसा मत करो, आंखों देखा अगर आपने वाकई में देखा हो ये इंसान मेहनत कर रहा है उस काम के लिए, तो आप उसको अप्रिशिएट करो। Next, actions carry more meaning and importance than what a person say. तो एक्शन जो है उसका बहुत इंपॉर्टेंट मीनिंग होता है। वो मीनिंग क्या होता है कि वाकई में जब इंसान काम कर रहा है, परफॉर्म कर रहा है, तो जाकर उसको सराहो, सिर्फ उसकी बड़ी बड़ी बातों से उसकी कंपनी ज्वाइन मत करो। People are recognised more for the things that they do rather than the words that they utter. लोग इसलिए ज़्यादा जाने जाते हैं क्योंकि जो काम वो करते हैं उसके लिए जाने जाते हैं, जो बातें करते हैं बड़ी बड़ी उसके लिए जाने नहीं जाते हैं। It is therefore better to be a person who backs words with actions as opposed to empty rhetoric. यानी कि यहाँ पर आप बोल रहे हो कि ऐसे इंसान के साथ रहना बहुत ही ज़्यादा बेटर है जो सिर्फ बातें नहीं करता है लेकिन एक्चुअल में कोई एक्शन परफॉर्म करता है। It is the ideal way to realize our aspirations and create a lasting legacy in life. और यही एक सही तरीका है ज़िंदगी को सही से जीने का कि बड़ी बड़ी बातों बातें करने वालों के साथ में मत रहो, जो काम करते हैं उनके साथ में रहो और इसी से आप आगे एस्पायर होते हो ज़िंदगी में कुछ करने के लिए। इस तरीके से आपको एक्सपांड करना है। इंट्रो आपने स्टार्ट कर दिया, आपने उसको सही तरीके से कंक्लूड कर दिया।
नेक्स्ट आता है the face is the index of the mind. चेहरा जो है उसे अपने मन का आईना कहा जाता है, ठीक है। तो अब हम इसको एक्सपांड करेंगे। This is a famous proverb in English. Mind is always engaged in one or the other thought process. अब आपने बोला English का बहुत ही जानी मानी कहावत है ये, the face is the index of the mind, जहाँ पर आपका जो मन है वो हमेशा हर वक्त 24 आवर्स, आप सो भी रहे हो तो आपका माइंड कुछ ना कुछ सोच रहा होता है, एक मिनट के लिए भी उसके अंदर से विचार जो है वो ख़त्म नहीं होते हैं। They may be of happiness, sadness, joy, sorrow, anger, fear, depression. अब आपका मन जो है ना आपको किसी भी चीज़ की तरफ ले जाएगा, आपको खुशी की तरफ लेके जाएगा, गम की तरफ लेके जाएगा, डिप्रेशन की तरफ लेकर जाएगा। ये सारी चीज़ें आपके माइंड में, आपके थॉट प्रोसेस में चलती रहती है। और body is an indicator of our moods and feelings. और हमारी बॉडी जो है वो उसी हिसाब से क्या करती है, काम करती है, हमारे मूड्स और फीलिंग्स पर चलती है। All our thoughts, emotions and feelings are reflected on our face. जैसे कि हम अच्छे से जानते हैं, हम लोग अपने व्हाट्सएप पे भी वो स्माइली देखते हैं ना, यूज़ करते हैं ना, इमोटिकॉन्स जिसको बोलते हैं। अगर हम किसी पे गुस्सा हो जाते हैं तो चैट में गुस्सा वाला इमोजी भेज रहे हैं, अगर हमको हंसी आ रही तो हंसने वाला इमोजी भेज रहे हैं। क्यों भेजते हैं? क्योंकि हमारे जो इमोशंस है वो हमारे चेहरे पर उसी तरीके से दिखकर आते हैं। जब हम गुस्से होते हैं तो हमारा फेस बड़ा गुस्से में लाल हो जाता है, जब हम हंस रहे होते हैं तो अपनी बत्ती सी दिखाकर हंस रहे होते हैं तो पता चलता है कि हम कितने खुश हैं, राइट। तो जो हमारे मन में है वही हमारे चेहरे पर साफ साफ झलकता है। Happiness and love are easily reflected in a positive manner on a face. तो जैसे मैंने आपको कहा, बत्ती सी दिखाकर हम हंसते हैं अगर हम बहुत ज़्यादा खुश होते हैं तो। Face of a person with anxiety shows uneasiness. अब एक इंसान जो बेचारा दुखी है, एंग्जाइटी से सफ़र कर रहा होगा, वो हमेशा उसके चेहरे पर क्या होगा, दिख कर आएगा कि ये बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है। Some people try to keep their emotions under control and present a blank face. अब कुछ लोग ना बड़े मास्टर होते हैं जिनको इमोशंस दिखाने नहीं होते ना कि मैं दुखी हूँ बहुत ज़्यादा, तो अपने इमोशंस को बड़ा कंट्रोल करके लगते रखते हैं लोगों के बीच में कि अपना चेहरा एकदम ब्लैंक रखो, कोई पहचान ही नहीं पाए कि हम क्या कर रहे हैं, हम दुखी है या हम खुश है। Brilliant psychologist can immediately read the face and जज what is going on in our mind. अब इसी के हिसाब से जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं वो बहुत अच्छे से पहचान जाते हैं कि किसी इंसान के मन में क्या चल रहा है उनके चेहरों को देखकर। Always keep keep calm as far as possible and light up your surroundings with a happy and smiling face. और इसी के साथ आपने कंक्लूड करते हुए ये भी कहा है कि हमेशा काम रहो, हमेशा शांत रहो और अपने आसपास का एनवायरनमेंट, वातावरण आप इस तरीके से बनाकर रखो कि आप भी खुश हो और आपके आसपास के लोग जो है वो भी खुश हैं। तो देखो कितने अच्छे से हमने इसको कंक्लूड किया है, एक्सपांड किया। पहले तो बता दिया प्रोवर्ब कहाँ से आया, इसका मीनिंग क्या है, और फिर आप धीरे धीरे बढ़ते गए डिटेल में, आपने अपने माइंड के बारे में, अपने फेस के बारे में, अपने इमोशंस के बारे में बताया। लास्ट में आपने कंक्लूड करके बोला कि क्योंकि चेहरा जो होता है वो आईना होता है आपके मन का, इसलिए आप भी हमेशा खुश रहे ताकि लोग भी आपके आसपास के हमेशा खुश रहे और ऐसी हंसी खुशी वाला एनवायरनमेंट जो है वो बना रहे। अब इसके आगे की जो टॉपिक्स है, a man without liberty is a body without soul, और फिर उसके साथ साथ sweet are the uses of adversity, ये हमने किया है। तो इसका जो आ, पीडीएफ है बच्चों वो आज आपके ग्रुप में आपको फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। तो इसी के साथ मैं विदा लेती हूँ आज के लेक्चर के लिए हमारे, जो कि था कम, हमारे Expansion of Ideas कंपेयरिंग हमने कर लिया है, स्पीच राइटिंग हो चुका है। प्रीवियस लेक्चर्स में जाइए और प्लीज़ जाकर चेक कर लो बच्चों, वहाँ आपको हमारे सारे लेक्चर्स जो है वो मिल जाएंगे। इसी के साथ आज का हमारा सेशन खत्म होता है बच्चों। मिलते हैं हम आपसे अपने अगले लेक्चर में, जहां पर हम करने वाले हैं Section Three का क्वेश्चन नंबर फोर डी, जो कि आता है हमारा रिव्यू रिव्यू राइटिंग बाकी है, ब्लॉग राइटिंग बाकी है, तो ये सारी चीज़ें हम कंप्लीट करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Till then stay tuned to our channel. Thank you very much.